नमस्कार में दिक्षा सिंग बोस्काई में आपका स्वागत है जब एक महिला 40 से 50 की उम्र तक पहुचती है तो मैनो पॉस प्रजनन हार्मोन में प्राक्रतिक गिरावत आती है अगर किसी महिला को पूरे एक साल तक पीरेट्स नहीं आते तो उसे रजोनी वृत्ति कहा जाता है पीरेट के बंद होने यानि रजोनी वृत्ति के वस्था में शरीर पर कई तरह के दुश प्रभाव हो सकते हैं जिन में वजन बढ़ना मूट स्विंग होना और हार्मोनर असंतुलन शामिल है रजोनी वृत्ति के दौरान वजन बढ़ना स्विंशेली में बदलाओं लाने से महिलाएं अपना अत्रिक्त किलो वजन कम कर सकती हैं तो यहां हम रजोनी वृत्ति से गुजर रही महिलाओं के लिए वजन घटाने के कुछ उपाय बता रहे हैं स्वस्थ पाचन के लिए फाइबर बेहद आवश्यक है इसके साथ यह वजन को कम करने में भी यह मददगार होता है फाइबर की मात्रा कंज्यूम करने के लिए आपको डेली डाइट में ऐसे आहाँ शामिल करने होंगे जिन में फाइबर पर्याप्त मात्रा में हो इसके अलावा आपको पर्याप्त नीद लेने की भी ज़रूरत है क्योंकि ठीक तरह से नीज ना लेना वजन बढ़ने का एक मुख्य कारण हो सकता है यदि आप हमेशा खुद को fit find देखना चाहती है तो किसी भी दिन वर्काउट को skip ना करें शरीर में होने वाले हार्मोनल परिवर्तनों के कारण आप थोड़ा सुस्त महसूस कर सकते हैं लेकिन आप रोजाना वर्काउट करके अपनी माश पेश्यों को मजबूत बना सकते हैं इसके अलावा अपने खाने में low carb diet को रखें low carb diet to plan यानी वो food items जो आपके खाने को जल्दी पचाते हैं और वजन कम करने में भी सहायक होते हैं तो मैंनो 5 के समय अधि महिलाएं ये सब रूटीन अपनी daily life में शामिल करती हैं तो उनको वजन बढ़ने जैसी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा